अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे khatti meethi Aam ki chutney। बहुत इजी तरीके से हम खट्टे आम की चटनी बनाएंगे और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको हर चीज़ बनाऊंगी, बताऊंगी कि हम किस तरीके से इसको बना सकते हैं और स्टोर किस तरीके से कर सकते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल स्किप नहीं करना। तो मैंने एक किलो के करीब कच्चे आम ले लिए थे और वॉश करके इनको इस तरीके से कट कर लिया है। ये जो येलो येलो मैंगो आपको नज़र आ रहे हैं, थोड़े से सॉफ्ट थे, ये भी मैंने इसमें ले लिए हैं, और जो बहुत ज़्यादा कच्चे थे वो भी ले लिए हैं, क्योंकि उसमें शुगर ऐड कर देना है तो वो इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता। उसके बाद मैंने एक पैन ले लिया और उसमें पानी डाल दिया। जब तक इसको बॉयल आया तब तक मैंने इसको कुक कर दिया। एक से दो बॉयल पानी में आए तो मैंने इसमें जो एक किलो के करीब मैंगो थे वो ऐड कर दिए। अब मैं इसको इतना कुक करूँगी कि ये सॉफ्ट हो जाएं। पानी में बॉयल आने का वेट करेंगे, हमने इन्हें हाफ़ कुक करना है। तीन से चार बॉयल आने तक हम इसको कुक करेंगे। पानी पकना शुरू हो, हो गया और ये देखें मैंगो जो है ये थोड़े थोड़े सॉफ्ट होना शुरू हो गया। नीचे से हम इसकी साइड पलट देते हैं और ये देखें बॉयल अच्छे से आना शुरू हो गया है। तीन से चार बॉयल आने तक हम इसको कुक करेंगे। देखें जब मैंगो इस फॉर्म में आ जाएंगे, ये देखें काफ़ी हद तक ये सॉफ्ट हो गया है, ऑलमोस्ट हाफ डन हो चुका है। उसके बाद हम इसको स्टेन कर लेंगे इस तरीके से। पानी इसका सारा निकाल दिया। अब ठंडा होने से पहले हम इसको दोबारा पैन में वापस डाल देंगे। और मेरे पास एक एक किलो के करीब आम थे और एक किलो के करीब ही मैं इसमें चीनी डालूंगी। बराबर का हमने डालना है, अगर एक किलो आम है तो एक किलो चीनी इसमें डाल देंगे। अब हाफ़ टी स्पून मैं इसमें दड़ा मिर्च का ऐड करूँगी। अगर आपने स्पाइसी करनी है ज़्यादा तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इतनी एक किलो की रेसिपी में इतनी इनफ है। और आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं इसमें सॉल्ट ऐड करूँगी और half tablespoon black pepper add करूँगी। और इसको येलोइश कलर देने के लिए थोड़ा ज़्यादा प्यारा येलो कलर आ जाएगा, हम थोड़ा सा इसमें फूड कलर ऐड करेंगे, जो हम बिरयानी में डालते हैं येलो फूड कलर। एक पिंच उस फूड कलर की ऐड कर दी और अब इसको हम कुक होने देंगे। हमने पानी को बिल्कुल ड्राई करना है। ये देखें कितना प्यारा सा इसका कलर आना शुरू हो गया फूड कलर का। पानी ड्राई हो चुका है और ये देखें कितना प्यारा चटनी का टेक्सचर आ गया है। हम बस इसको बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे क्योंकि ये फिर ड्राई हो जाएगी। आप इसको किसी एयर टाइट जार में डाल के रख सकते हैं, उससे ये है कि ज़्यादा टाइम के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं, वरना ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। ये है जी हमारी चटनी की फ़ाइनल लुक।